हेलो दोस्तों, सुबह उठते ही हम लेडीज़ का सबसे पहला सवाल दिमाग में यही आता है कि आज क्या बनाया जाए जो जल्दी, झटपट और कम सामान से बनकर तैयार हो जाए और घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आए और बिना मेहनत के बन जाए। तो चलिए देर किस बात की, आज ऐसे ही बना रहे हैं हम इजी सा और हेल्दी सा नाश्ता जो बिना सब्जियों के भी बनकर बहुत मज़े का तैयार होगा। तो सबसे पहले गैस पर चढ़ाएंगे एक तड़का पैन, जिससे हम नॉर्मली तड़का लगाते हैं वही तड़का पैन है, और साथ में डाला है थोड़ा सा तेल। तेल में डाला हमने एक चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच डाली है हमने राई। आप काली सरसों भी यहाँ पर डाल सकते हैं। दोनों चीज़ों को जब अच्छे से चटक जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ अदरक। आप यहाँ पर अदरक का पेस्ट या अदरक को कद्दूकस कर कर भी डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप किया हुआ। हमें यहाँ पर प्याज को ज़्यादा भूनना वूनना नहीं है, सिर्फ इतना ही हमें इसको यहाँ पर भूनना है जिससे इसका थोड़ा सा कच्चापन है वो निकल जाए और प्याज हमारा थोड़ा पिंकिश हो जाए। और आप देख ही सकते हैं प्याज हमारा पिंकिश हो गया है, पर हमारे जो अदरक का कच्चापन है वो निकल चुका है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें यहाँ पर कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते का फ्लेवर इस नाश्ते में बहुत मज़े का आएगा। अगर आपके पास लगा हुआ है तो आप ज़रूर से डालें, या पुराना भी रखा है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अब आधा टमाटर मैंने यहाँ पर बारीक चॉप कर कर डाला है। आप चाहे तो यहाँ पूरा टमाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर आधा टमाटर ही डाला है अपने नाश्ते के हिसाब से। और साथ में हम यहाँ पर डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाला है हमने यहाँ पर रंगत के लिए, और साथ में डाली है तीखे के लिए दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर। अगर ये नाश्ता आप स्पेशली बच्चों के लिए ही बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च दो की बजाय एक भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे कम तीखा खाना पसंद करते हैं। तो देखिए सारी चीज़ों को हमने मिक्स देकर एक अच्छे से भून लिया है। ज़्यादा हमने इनको गलाया वलाया या ज़्यादा हमने इनको लाल पीला नहीं करा है, बस गैस की फ्लेम कर देंगे बंद और इसको अब होने देते हैं हम थोड़ा सा ठंडा। तो चलिए इतने कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें हम यहाँ पर डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। नॉर्मली गेहूं का आटा है ये जो हम घर में चपाती बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और साथ में डालिए दो चम्मच, नॉर्मल वाली चम्मच है चावल का आटा। चावल का आटा डालने से नाश्ता थोड़ा सा क्रिस्प बनेगा और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे। पानी को हमें यहाँ पर बैलेंस करके डालना है। मुझे यहाँ पर अंदाज़ा है, पर आप थोड़ा-थोड़ा ही करके डालें जिससे जो हमारा ये बैटर है इसमें गुठली बिल्कुल से ना पड़े। तो स्टार्टिंग में आप पहले थोड़ा ही पानी डालें, उसके बाद आप इसको चमचे से अच्छे से घुमाएं। जो गुठली वगैरह है वो हमारे अच्छे से यहाँ पर फूट जाएगी। अभी ये थोड़ा सख्त है तो थोड़ा पानी अभी हम इसमें और डालेंगे। हमें इस घोल को ना तो ज़्यादा पतला ही बनाना है और ना ही ज़्यादा हमें इसको गाढ़ा बनाना है। अगर बाई चांस आपका घोल थोड़ा सा पतला हो जाए तो आप यहाँ पर चावल का आटा या फिर गेहूं का आटा डाल के इसको नॉर्मल कंसिस्टेंसी में ले आएँ। हमें बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का ये घोल बनाकर तैयार करना है। ये गिरे तो सही पर चमचे से चिपक कर गिरे, एकदम से ना गिरे। तो आप देख ही सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके का हमें ये घोल बना के रेडी करना है। तो चलिए इसमें जो हमने तड़का बनाकर तैयार करा था वो भी अब ठंडा हो गया। इस तड़के को हमें ठंडा करने के बाद ही इसमें ऐड करना है।
तो इसीलिए तड़का हमने पहले बनाया है और घोल हमने बाद में बनाया है। तो इस तड़के को हमने इसमें कर दिया ऐड। जो हमने इसमें हल्दी डाली थी, आप देख ही सकते हैं इसमें कितना अच्छा और मज़े का कलर आया है। और साथ में हम यहाँ पर डाल देंगे हरी धनिया की पत्ती, जिसको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। हरी धनिया पत्ती डालने से इस नाश्ते में चार चांद लग जाएंगे, यानी कि इसका जो फ्लेवर है बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर आएगा। तो अगर हरी धनिया की पत्ती आपके पास है तो ज़रूर से डालें, और अगर नहीं है तो आप थोड़ा सा यहाँ पर मीठा नीम भी कट कर कर डाल सकते हैं। तो हमने इस घोल को बनाने के लिए ना तो दही, इनो, ना ही खाने वाले सोडा का इस्तेमाल किया है। ये बिल्कुल हमने इन तीनों चीज़ों के बगैर ही बनाया है। अब गैस पर चढ़ा लेंगे हम एक तवा। आप यहाँ पर पैन या सादा तवा भी ले सकते हैं और दो बूंद तेल की डाल के इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा रफली फैला दीजिए। उसके बाद बैटर का एक चमचा भरकर, अगर आपका चमचा बड़ा है तो आप आधा ही भरिए और छोटा है तो आप पूरा भरकर इस तरीके से सेंटर में डाल दीजिए। आपको उसको बिल्कुल भी ज़्यादा फैलाने वलाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप डालेंगे ये अपने आप अपनी शेप ले लेगा। और उसके बाद जब नीचे से थोड़ा सा हल्का सा ये सीख जाए, उसके बाद एक दो बूंद आप यहाँ पर तेल की डाल सकते हैं। ये पूरी तरह आपकी मर्जी है। अगर आप इस नाश्ते को बिना तेल के भी एक बार के लिए बनाना चाहेंगे तो आप नॉनस्टिक तवे पर इसको बिना तेल के भी बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। इस तरीके का ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो इसलिए आपकी मर्जी है, आप दो बूंद तेल डालना चाहे तो डालें, नहीं डालना चाहे तो ना डालें। और बहुत आसानी से ये नाश्ता पलटा जाता है, ना ये चिपकता है। आप इस नाश्ते को सादे तवे पर भी बना सकते हैं अगर आपके पास नॉनस्टिक तवा नहीं है। बस इसी तरीके से पलट कर आप दूसरी साइड से भी सेक लीजिए और इंस्टेंट बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है। सुबह की भागम भाग में, जल्दीबाजी में ना तो आपको आटा लगाने की ना गूंदने की ज़रूरत है। आप इंस्टेंट gehu ke aate से ये नाश्ता बिना सब्जियों के भी बनाकर तैयार कर सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में दें या हस्बैंड के लंच में दें, बिल्कुल भी ये नाश्ता बचकर नहीं आएगा, पूरा का पूरा फिनिश होके आएगा। तो मैं तो हफ्ते में पाँच दिन ये नाश्ता बनाती हूँ, तो आप भी एक बार कोशिश करें कि इस नाश्ते को बनाकर देखें, सच में आप इस नाश्ते के फ़ैन हो जाएंगे। तो देखिए पहला नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया। मैं आपको यहाँ पर एक बार और बनाकर दिखा देती हूँ। अब पैन पर दोबारा से तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। एक चमचा भरकर आप इसी तरीके से बैटर को गिरा दीजिए। और हाँ, ये सारा काम आपको लो फ्लेम पर ही करना है और ये अपने आप ही फैल गया है। आप देख ही सकते हैं मैंने भी इसको बिल्कुल भी नहीं फैलाया। बस जब नीचे से थोड़ा सा सिक जाए तो आप इसको इस तरीके से पलट दीजिए और दोनों साइड से अलटते पलटते हुए इस नाश्ते को हमने तैयार कर लिया है। बस इसी तरीके से आप जितना मर्जी नाश्ता बनाकर सुबह की जल्दबाजी में तैयार कर सकते हैं। सुबह सुबह तेज़ वाली भूख लगी हो और इंस्टेंट कुछ बनाना हो तो आप इस नाश्ते की रेसिपी को अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि इसको ट्राई कर सकते हैं। सच में आपको बहुत पसंद आएगी। तो आज अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को हिट ज़रूर से करें, जिससे मेरी रोज़ आने वाली नई नई रेसिपीज़ को आप देख पाए और उनका फ़ायदा उठा पाए। ये नाश्ता जितना क्रिस्प है उतना ही ये सॉफ्ट है, तो मज़ा इस नाश्ते को खाने में आपको बहुत आएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।